hello dosto, welcome back to my YouTube channel. तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ सब लोग बहुत ही बढ़िया होंगे, एकदम स्वस्थ होंगे। तो दोस्तों मेरे चैनल my hobby ideas में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैंने बनाई है आलू और पालक, तो आप लोग के साथ में recipe शेयर कर रही हूँ। अगर recipe आपको pasnd aye तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तो चलिए बनाने चलते हैं आलू और पालक। तो यहाँ पे मैंने पालक को अच्छे से धो के रख लिया है। ये देखिए पालक बहुत अच्छे से धो के रख लिया। अब इसकी जड़ें काट के मैं कुकर में आलू डाल दिया है। कुकर में आलू डाल के उसी में ऊपर से मैं पालक डाल दूँगी। ये देखिए दोस्तों मैंने पालक को डाल दिया है। थोड़ा सा पानी डाल के और इसको चढ़ा के इसमें एक, एक सीटी लगा लूँगी। और देखिए दोस्तों बहुत अच्छे से पक गए हैं आलू पालक। मैंने एक सीटी लगा के कुकर को उतार लिया है। अब क्या करना है, इसको किसी जालीदार बर्तन में निकाल लेना है ताकि सारा पानी निचोड़ जाए पत्तों का। और इस तरह से पानी निचोड़ लेना है, सारे पालक का पानी बहुत अच्छे से निचोड़ लेना है। ये देखिए दोस्तों मैं इसका सारा पानी निकालूँगी। अभी गर्म है, थोड़ा सा ठंडा होकर निकालूँगी और आलू को छील लूँगी। तो ये देखिए दोस्तों मैंने पालक को बहुत अच्छे से पानी इसका निकाल दिया है और, और आलू भी छील के रख दी है काट के। तो अब क्या करना है, ये पालक को मैं पीसूँगी बहुत अच्छे से, मिक्सी में मैं पीस लूँगी पालक को। देखिए दोस्तों पालक पीस चुकी है और यहाँ पे लिया है मैंने लहसुन और टमाटर और प्याज ज़्यादा क्वांटिटी में होना चाहिए और टमाटर भी ज़्यादा होना चाहिए। अब यहाँ पे मैंने तेल गरम किया है कढ़ाई में। अब इसमें मैं जो पालक पीसी है उसको फ्राई करूँगी। ये देखिए दोस्तों मैं पालक को बहुत अच्छे से फ्राई करूँगी। फ्राई फ्राई करने के बाद में तब बाद में सब्ज़ी बनाऊँगी। तो फ्राई करने से ये पालक का जो पालक अजीब अजीब सी जो उसका टेस्ट आता है ना, वो नहीं आएगा। पालक बहुत अच्छी लगेगी खाने में, एकदम टेस्टी लगेगी, पता ही नहीं चलेगा कि हम पालक खा रहे हैं। तो देखिए दोस्तों अगर आपको मेरा ये तरीका अच्छा लगे तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और comment में ज़रूर बताइएगा कि ये आपको कैसा लगा मेरा तरीका इस तरह से आलू और पालक बनाने का। तो देखिए दोस्तों पालक बहुत अच्छे से फ्राई हो चुकी है, इसने कढ़ाई छोड़ दी है, चिपक नहीं रही है, बिल्कुल भी नहीं चिपक रही है, तो बहुत अच्छे से पक चुकी है। तो अब मैं इसमें निकाल लूँगी, आलू पे ही मैं निकाल लूँगी, उसके बाद में तब सब्ज़ी छौंकूँगी। तो देखिए दोस्तों मैंने कढ़ाई में तेल डाल दिया है, तेल गरम हो रहा है। ये देखिए दोस्तों कढ़ाई में मैंने तेल डाल दिया, तेल गरम हो रहा है, तेल गरम हो जाएगा अच्छे से। उसके बाद में तीन चार लाल मिर्च डाल दूँगी इसमें और तीन चार इसमें तेज़पत्ता डाल दूँगी, फिर ज़ीरा डाल दूँगी। उसके बाद में प्याज डाल दूँगी और लहसुन सब डाल के उनको अच्छे से पकाऊँगी गोल्डन ब्राउन होने तक।
तो ये देखिए दोस्तों, इसमें प्याज थोड़ा ज़्यादा ही डालता है और लहसुन भी डलता है और टमाटर भी ज़्यादा ही डलता है, तभी इसका टेस्ट आता है। आप चाहें तो इसको मिक्सी में पीस सकते हैं या फिर ऐसे ही बनाएँ। मैंने इसको नहीं पीसा है, ऐसे ही बना रही हूँ। और यहाँ पे मैंने लिए हैं मसाले। तो गरम मसाला है, लाल मिर्च पाउडर है, हल्दी पाउडर है और धनिया पाउडर है। ये मसाले मैंने निकाल लिए हैं। तो जब ये टमाटर वगैरह पक जाएँगे उसके बाद में ही मसाले डाल दूँगी मैं। तो दोस्तों ये देखिए बहुत अच्छे से मतलब प्याज और लहसुन पक रहे हैं। अब इसमें टमाटर डाल दूँगी। टमाटर डाल के इसको भी अच्छे से पकाना है। सो फ्रेंड्स, टमाटर मेरे पकने लगे हैं। दो चम्मच नमक, दो चम्मच नमक डाल दूँगी। उसके बाद में अच्छे से पकाऊँगी और टमाटर को एकदम से गला दूँगी। टमाटर जब गल जाते हैं ना तो सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है। तो ये देखिए दोस्तों, मैं इसको बहुत चलाते हुए, पलटते हुए अच्छे से पका रही हूँ। इस तरह से आप मैश कर दीजिए तो टमाटर एकदम से गल जाएँगे। ऐसे हल्के हाथ से इस तरह से चला चला के मैं मैश कर दिए, सारे टमाटर गल जाएँगे तो और भी टेस्टी लगेगी सब्ज़ी। या फिर आप चाहें तो इसको पीस सकते हैं, मतलब मिक्सी में आप पीस सकते हैं। मैंने पीसा नहीं है, ऐसे ही बना रही हूँ मैं, मेरे को ऐसे ही अच्छा लगता है। तो ये देखिए मसाले मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। अब मसाले ऐड करूँगी, थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से पकाऊँगी। तो देखिए दोस्तों, इस तरह से पानी डाल के मैं अच्छे से इसको पकाऊँगी। ये देखिए दोस्तों, पकने लगे हैं मसाले मेरे। जब मसाले तेल छोड़ने लगेंगे उसके बाद में आलू और पालक को ऐड कर दूँगी। तो ये इस तरह से मसाले देखिए बहुत अच्छे से पक रहे हैं। तो अभी मसाले पक चुके हैं। अब इसमें मैं आलू और प्याज को मैंने डाल दिया है, इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। अच्छे से पूरा मसाला इसमें मिक्स करके बाद में पानी डाल दूँगी, फिर सब्ज़ी पकने लगेगी। तो देखिए दोस्तों, मैंने पालक और आलू को अच्छे से मसालों में मिक्स कर दिया है, बहुत ही अच्छे से। पालक और आलू तो पकी हुई है, मसाले भी पक चुके हैं। तो अब क्या करना है, पानी डाल देना है। पानी जब पकने लगेगा तब सब्ज़ी भी पूरी रेडी हो जाएगी। तो अभी ये ज़्यादा ही ग्रीन दिख रही है आपको, तो अभी देखना जब ये पक जाएगी इसका कलर चेंज होगा, थोड़ा सा थोड़ा सा कलर चेंज हो जाएगा। और दोस्तों इस तरह से सब्ज़ी बना के खाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है। जैसे पालक बनाते हैं, पालक वैसे बनाते हैं दाल में, वैसे कम सही लगती है, और वैसे सूखी बनाते हैं आलू में वैसे भी कम ठीक लगती है, ऐसे बहुत अच्छी लगती है। आलू और पालक को इस तरह से बनाइए तो बहुत ही टेस्टी लगेगी खाने में। तो देखिए दोस्तों सब्ज़ी पकने लगी है, अभी जो कलर चेंज होने लगेगा तब सब्ज़ी पक जाएगी। इसका पेस्ट गाढ़ा ही रहता है, इस तरह से गाढ़ा अच्छा लगता है और चावल के साथ में तो बहुत ही अच्छा लगता है खाने में।
सो फ्रेंड्स देखिए कलर चेंज हो गया है इसका, सब्जी का। सब्जी ऑलमोस्ट रेडी हो चुकी है। तो दोस्तों अगर मेरा वीडियो pasnd aye तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और comment करके ज़रूर बताएँ कि आपको मेरी recipe कैसी लगी, अच्छी लगी या नहीं अच्छी लगी, जो भी है आप अपने विचार ज़रूर मेरे साथ में शेयर करें। तो दोस्तों चलो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, अपना ख्याल रखिए। thanks for watching दोस्तों, बाय बाय।